दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EDUBAGICHA। आज हम लोग बायोलॉजी का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर कंकाल तंत्र को लेकर आए हैं। इससे पहले हम लोग respiratory system, digestive system, excretory system पढ़ चुके हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले आज जानेंगे कि ये स्केलेटल आखिर है क्या, हम कंकाल किसे कहेंगे। तो देखिए, हड्डियों के समूह को कंकाल कहेंगे। लेकिन एक और ध्यान देने वाली बात है कि ये हमारी टोटल बॉडी वेट का 20% भाग होता है। हमारा ये कंकाल जो है टोटल बॉडी वेट का 20% होता है। और इसका काम देखते हैं कि ये काम क्या करता है। तो सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट काम है कि ये हमारे बॉडी को शेप प्रदान करता है। कंकाल तंत्र हमारे बॉडी को शेप प्रदान करता है, जिसके चलते एक आकार प्रदान करता है, जैसे कि हम लोग एक अच्छे सुडौल दिखते हैं। यह हमारी कोमल अंगों की रक्षा भी करता है। अब कहेंगे ये हमारे कोमल अंगों की कैसे रक्षा करता है? तो कोमल अंगों की रक्षा करता है, जैसे ये rib cage है, rib cage के अंदर हार्ट है, लीवर है, इसकी रक्षा कौन करता है? कंकाल ही तो करता है। फिर हम देखते हैं यह हमारे मूवमेंट में, यानी हमारे संचरण में अथवा घूमने फिरने में हमारी मदद करता है। घूमने फिरने में हमारी मदद करता है, यह सहयोगी है। इसी के सहारे हम लोग घूम सकते हैं, चल सकते हैं, दौड़ सकते हैं। अगर ज़रा सोचिए कि बॉडी में हमारे ये कंकाल नहीं रहे तो क्या होगा? अगर ये हड्डियों का समूह नहीं रहे तो कैसे हम क्या घूम सकते हैं, दौड़ सकते हैं, चल सकते हैं? नहीं, तब तो हमारा बॉडी जो है मांस का एक लोथड़ा बन जाएगा। और अगर सोचिए ना कि अगर इस हड्डी को निकाल दिया जाए तो मांस की एक पोटली बन जाएगी हमारा शरीर, तो वैसे नहीं होगा। तो ये हमारे चलने फिरने में भी मदद करता है। साथ ही एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़, ये हमारे ब्लड को, ब्लड में जो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी होता है, इन सारे चीज़ों का निर्माण भी करता है, यानी इसका उत्पादन करता है। अब कहेंगे हड्डी कैसे, ये कंकाल कैसे करेगा? तो देखिए, कंकाल है तभी तो हड्डी है, हड्डी है तब उसके अंदर बोन मैरो है, और जब बोन मैरो है वहीं पे तो ये ब्लड और आरबीसी डब्ल्यूबीसी वगैरह बनते हैं। तो देखिए ये कितना इम्पोर्टेंट है। अगर बॉडी में ब्लड ही ना रहे, आरबीसी ही ना रहे, तो क्या हम लोग जीवित रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे। तो ये स्केलेटन हमारे कितना यूजफुल है हमारे ज़िंदगी के लिए। फिर देखिए ये बॉडी को सपोर्ट भी करता है। अब ये सपोर्ट कैसे करता है? देखिए ये बॉडी में हमारे, ये देखिए स्केलेटन है तभी तो हम खड़े हैं, स्केलेटन नहीं होगा तो हम ऐसे वैसे गिर भी सकते हैं। तो ये हमारा एक सपोर्ट भी देता है, इसलिए ये सपोर्ट भी करता है। और एक और चीज़, इसमें मिनरल्स भी पाए जाते हैं। अब कहिएगा कि बॉडी में ये जो स्केलेटन है उसमें मिनरल्स कैसे पाए जाएंगे, उसमें खनिज कैसे पाए जाएंगे? तो देखिए उसमें कैसे पाए जाते हैं। बॉडी में जो हड्डी होता है, हड्डी में कैल्शियम पाया जाता है, तो कैल्शियम क्या है, मिनरल्स ही है। phosphorous भी पाया जाता है, तो इसलिए इसको हम कह सकते हैं कि इसमें मिनरल्स का भंडार भी होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं। यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है। स्केलेटन जो है वो दो टाइप का होता है, और कौन-कौन, तो पहला होता है आंतरिक कंकाल और दूसरा होता है बाह्य कंकाल। ये आंतरिक कंकाल जो है इंडोस्केलेटन, इसको समझते हैं। इस वैसे जीवों में पाया जाता है जिसमें ये कंकाल जो है बॉडी के अंदर पाया जाता है, तो उसको हम लोग आंतरिक या इंडोस्केलेटन कहेंगे। कुछ ऐसे जीव हैं जिनमें ये कंकाल बॉडी के बाहर यानी ऊपरी भाग में पाया जाता है, इसको बाह्य कंकाल कहेंगे। तो आइए देखते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि ये जो आंतरिक कंकाल है ये ह्यूमन में पाया जाता है, इंसान में पाया जाता है, काऊ, गोट, हेन, इस सब में पाया जाता है। बाह्य कंकाल की बात की जाए तो बाह्य कंकाल जो वैसे जीव जिसके बाहर होता है, जैसे स्नेल, ये घोंघा आप लोग देखे होंगे, घोंघा खेतों में मिलता है, वो घोंघा में उसका स्केलेटन जो है उसका बाहर होता है। ठीक है, फिर ये खटमल, ये तेलचट्टा, कॉकरोच जिसको हम लोग देखते हैं, कॉकरोच को पे अगर पैर और पड़ जाता है तो वो तुरंत मतलब क्या हो जाता है, थोड़ी देर के लिए चुप हो जाता है, वहीं रुक जाता है, उसके बाद फिर दौड़ के भाग जाता है। तो ये क्या होता है, उसके बाहरी स्केलेटन है। बाहरी स्केलेटन थोड़ा सा डैमेज हो जाता है पैर पड़ने के बाद, लेकिन वो मरता नहीं है उससे। ठीक है, तो ये सब जीवों में बाहरी स्केलेटन, बिच्छू, बिच्छू में भी, यहाँ तक मच्छर, मच्छर में भी बाहरी स्केलेटन होता है, बाह्य स्केलेटन, उसको ऐसे दबाने पे कड़ा लगता है। चींटी, चींटी में भी बाहरी स्केलेटन पाया जाता है, यानी कि ये एक्सोस्केलेटन, बाह्य कंकाल। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कि ये ह्यूमन कंकाल यानी मानव कंकाल क्या है और मानव कंकाल कितने पार्ट में बटे होते हैं, इसको समझते हैं। ये जो मानव कंकाल है इसमें दो मुख्यतः पार्ट होते हैं। पहला ये बोन, पहला बोन और दूसरा कार्टिलेज, जिसको बोन को अस्थि और कार्टिलेज को उपास्थि कहते हैं। ये दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक बोन से और एक कार्टिलेज से। अब बोन और कार्टिलेज में क्या डिफरेंस है? बोन को हम लोग मजबूत हड्डी कहते हैं। एक्चुअल में बोन मजबूत होता ही है, वो तो आप लोग भली भांति समझते हैं। दूसरा बात, ये कार्टिलेज, कार्टिलेज को हम मजबूत हड्डी ना कहकर इसको हम लोग कमज़ोर हड्डी कहते हैं। अब क्यों ये कमज़ोर हड्डी है और कैसे ये मजबूत हड्डी है, इसके बारे में देखते हैं।
इसमें कैल्शियम पाया जाता है जो कि हमने पहले भी देख चुका है। इसमें phosphorous भी पाया जाता है। सेम चीज़ ये कार्टिलेज में भी कैल्शियम पाया जाता है और phosphorous पाया जाता है। यहाँ तक तो कोई डिफरेंस नहीं मिला हमको कि मजबूत और कमज़ोर क्यों कहेंगे, लेकिन आगे देखते हैं कि इसमें calcium carbonate C A C O three, देखिए इसमें calcium carbonate पाया जाता है बोन में, और यही calcium carbonate के चलते ही हड्डी मजबूत होती है। ऑब्जेक्टिव पूछता है कि हड्डियों में कठोरता किसके चलते होता है, तो हड्डियों में कठोरता इसी calcium carbonate के चलते होता है, न कि कैल्शियम और phosphorous के चलते। ठीक है, और यही calcium carbonate कार्टिलेज में जो उपास्थि में नहीं पाई जाती है। क्लियर। अब देखते हैं कि इसमें बोन में ओसिन नामक एक प्रोटीन पाया जाता है। बोन में ओसिन नामक प्रोटीन पाया जाता है, जबकि कार्टिलेज की बात करें तो यहाँ पे कॉन्ड्रिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। ये याद रखना बहुत ज़रूरी है, ऑब्जेक्टिव में बहुत पूछता है, एसएससी जीडी वगैरह में, रेलवेज वगैरह में बहुत पूछता है ये कि बोन में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, ओसिन प्रोटीन। कार्टिलेज में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, तो कॉन्ड्रिन प्रोटीन। ये सब बातें ध्यान में रखना है। ये कार्टिलेज आप लोग बोन से तो भली भांति परिचित हैं। कार्टिलेज क्या होता है कि प्रत्येक बोन के मुहाने पर जहाँ बोन का जुड़ाव होता है किसी दूसरे बोन से, वहीं पे कार्टिलेज एक मुलायम हड्डी होता है। जब कभी आप लोग चिकन वगैरह खाए होंगे तो वहाँ पे जब उसके लेग पीस को खाइएगा तो वहाँ पे जब बोन का लास्ट वाला पार्ट होता है, वहाँ पे की जो हड्डी है उसको हम लोग दांत से दबाकर उसको भी चबा के खा जाया जाता है, तो वही कमज़ोर हड्डी उपास्थि यानी कि कार्टिलेज कहलाता है। क्लियर। चलिए अब इसी स्केलेटन को हम डिवाइड करेंगे कि स्केलेटन डिवीजन अगर देखा जाए तो सबसे पहले देखेंगे कि एडल्ट ह्यूमन में टोटल 206 हड्डियाँ होती हैं। अब यही 206 हड्डियाँ होती हैं, अब इसी को डिवीजन वाइज करेंगे कि कैसे 206 में कौन-कौन से पार्ट में मिलाकर ये 226 होता है, सॉरी 206 होता है। तो इसको देखेंगे। इसमें दो तरह का होता है, एक होता है Appendicular उपांगी। उपांगी में 126 हड्डी होती है, ये ध्यान देने वाली बात है। उपांगी में 126 हड्डी होती है, जबकि दूसरा है Axial यानी अक्षीय, अक्षीय में 80 हड्डी होती है। अब ये समझेंगे कि उपांगी क्या है और अक्षीय क्या है। तो देखिए, अक्षीय हम उसको कहेंगे जिस हड्डी के द्वारा किसी दूसरे यानी हमारा rib cage देखिए तो ये जो rib cage है इसके अंदर लंग्स है, हार्ट है, ये जो backbone है तो उसके अंदर भी बहुत सारी नसें गई हुई हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं Axial में। जबकि उपांगी की बात करें, ब्रेन है Axial में आ जाएगी। उपांगी की बात की जाए तो ये हमारे जैसे मैक्सिमम जो ज्वाइंट होता है उसको कहेंगे। जैसे कि लिम्ब, लिम्ब जो होता है चलने फिरने में जो सहायता करता है उसको लिम्ब कहेंगे। तो ये देखिए अपर लिम्ब हो जाएगा हाथ दोनों, और लोअर लिम्ब हो जाएगा दोनों पैर। तो दोनों हाथ दोनों पैर, फिर पैर जिस हड्डी से मिलके जुड़ा है वो, हाथ जिस हड्डी से मिलकर यहाँ कॉलर बोन के पास जुड़ा है वो, ये जो पीछे वाला जो हड्डी होता है यहाँ पे जहाँ ये हैंड आके जुड़ा हुआ होता है, जिसको हम लोग scapulla और क्षेत्रीय भाषा में इसको पाखुर कहते हैं। तो ये सारी हड्डियाँ Appendicular कहलाती हैं। अब हम बारी बारी से इस Appendicular की टोटल 206 bones को आज हम लोग पढ़ लेंगे और न सिर्फ पढ़ेंगे बल्कि याद भी कर लेंगे। Appendicular के बारे में जानेंगे कि Appendicular जो है उपांगी, ये 126 कैसे है, कहाँ कहाँ की हड्डियाँ मिलकर ये 126 होती है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम अपर लिम्ब की बात करेंगे। तो अपर लिम्ब यानी हैंड, इस हैंड का स्केलेटन देखें तो यहाँ ये फिगर है। इसमें जो सबसे बड़ी एक मोटी और सिंगल हड्डी है जो कि यहाँ से लेकर और यहाँ तक की हड्डी है, इस हड्डी को हम लोग क्या कहेंगे, Humerous. तो देखिए Humerous की संख्या कितनी हो गई, एक हो गई। अब यहाँ दो हड्डियाँ हैं, एक radius और एक ulna. कंफ्यूजन हमें यहाँ होगी कि हम इसमें दो हड्डियों में किसको radius और किसको ulna कहेंगे। तो ध्यान रखिएगा, जो अंगूठे की साइड वाली हड्डी है उसको कहेंगे radius, और जो कानी उंगली की साइड की हड्डियां हैं उसको कहेंगे ulna. तो देखिए ये radius एक, ulna एक, कोई दिक्कत। यहाँ देखिए अब कलाई पे पहुँचते हैं। कलाई में आठ हड्डियाँ होती हैं, छोटी छोटी आठ हड्डियाँ होती हैं। कलाई की हड्डियों को हम लोग carpals बोलते हैं। क्या? Carpals, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना और बहुत इजी भी है। देखिए carpals, क से कलाई, क से carpals, कोई दिक्कत नहीं है याद करने में। क से कलाई, क से carpals, हो गया आठ हड्डियाँ। उसके बाद देखते हैं जब यहाँ आठ हड्डियाँ हैं तो यहाँ से ये उंगलियों में पांच उंगली है, तो पांच हड्डी तो इनफैक्ट आया होगा यहाँ से इसको कनेक्ट करने के लिए। तो इसके हड्डियों के यानी हथेली की हड्डियों को बोलते हैं मेटाकार्पल्स। तब देखिए मेटाकार्पल्स तो पाँच हो ही गई, क्योंकि पांच उंगलियों से कनेक्ट करना है तो पाँच हो गई यहाँ पे मेटाकार्पल्स। तो मेटाकार्पल्स फाइव। Phalanges की बात करें, उंगलियों की हड्डी को phalanges बोलते हैं। अब यहाँ चौदह होती है। कैसे चौदह होती है? तो पांच उंगली है, प्रत्येक उंगली तीन फोल्ड में घूमता है। देखिए तीन फोल्ड में, वन टू थ्री, तीन तीन फोल्ड में सब घूम रहा है, लेकिन अंगूठा जो है दो ही फोल्ड में घूमेगा।
तो हो गया ना, पाँच तीन पंद्रह ना होकर के अंगूठा दो ही है, इसलिए चौदह हो गया। ठीक है, तो ये समझ गए अपर लिम्ब हैंड। तो जब हैंड में अब काउंट कीजिए, one two three five eight eight sixteen और फोर्टीन थर्टी हो गया। तो जब एक हाथ में तीस तो दो हाथ में कितना, साठ। क्लियर। चलिए अब देखते हैं लोअर लिम्ब। लोअर लिम्ब का मतलब पैर होता है। ये देखिए, ये पैर का स्केलेटन है, ठीक है। इसमें एक सबसे मोटी और सबसे बड़ी हड्डी है जिसको हम लोग femur बोलते हैं। वैसे हम इसको पहले से भी जानते हैं कि शरीर की सबसे बड़ी हड्डी femur होती है, जिसको जांघ की हड्डी भी बोलते हैं। हिंदी में इसका नाम ऊरु अस्थि है। अस्थि मीन्स हड्डी और नाम है इसका ऊरु। कभी-कभी ये भी पूछता है एग्जाम में, इसलिए ध्यान रखने के लिए। अब ये, ये खोखली हड्डी होती है, ये भी जान लीजिए। ये जो femur है ये खोखली हड्डी होती है। यहाँ femur से जब नीचे आएंगे तो हम लोग का जो नी है, घुटना, वहाँ पे देखिएगा एक गोल हड्डी होता है जिसको हम लोग कटोरा के जैसा वो हड्डी होता है, उसको हम लोग patella बोलते हैं। क्या बोलते हैं? patella. फिर यहाँ भी दो हड्डियाँ, नीचे वाले जो घुटना और नीचे एड़ी के बीच में दो हड्डियाँ रहती है, उसमें एक का नाम है tibia, दूसरा का नाम है fibula. फिर यहाँ कंफ्यूजन, tibia किधर को बोलेंगे, fibula किधर को बोलेंगे। तो जो अंगूठे के ठीक ऊपर जो मेन हड्डी आई हुई होती है उसको tibia बोलेंगे, और जो साइड से पीछे की तरफ जोड़ी जोड़ी हुई होती है उसको fibula कहेंगे। दोनों की संख्या वन, इसका भी और इसका भी। फिर यहाँ पे जैसे हम लोग का कलाई में यहाँ आठ था, अब यहाँ कलाई के हड्डियों को carpals बोलते थे, लेकिन यहाँ पे जो होता है पैर के पास, पैर के पास जो जिसको हम लोग खिल्ली बोलते हैं, वहाँ पे सात होती है, सात हड्डियाँ। क्यों? एक हड्डी यहाँ patella के रूप में है, नहीं तो आठ इसमें था, आठ इसमें भी होगी, लेकिन एक हड्डी patella के रूप में है तो यहाँ सात हो गई, और उसकी हड्डियों का नाम हो गया tarsals. तो tarsals सात हो गया। अब tarsals के बाद जैसे हम लोग हाथ में देखे थे कि पांचों उंगलियों से कनेक्ट किया हुआ है पांच हड्डी, वैसे ही पांच पांच उंगलियां तो पैर में भी होती है, तो वहाँ भी तो पांच गो कनेक्शन होगा पांचों उंगलियों से एक एक। तो देखिए उसको हम लोग बोलेंगे मेटाटार्सल्स। तो मेटाटार्सल्स में कितना होगा, फाइव हो गया, कोई दिक्कत नहीं है समझने में। अब देखते हैं, जैसे हाथ की उंगलियों के हड्डियों को phalanges बोलते थे, वैसे ही पैर की उंगलियों के हड्डियों को phalanges बोलेंगे। तो यहाँ भी फोर्टीन हो गया। अब फोर्टीन कैसे हो गया, वहाँ भी तो एक उंगली तीन फोल्ड में घूमता है सिवाय अंगूठे को छोड़ के, तो वहाँ भी फोर्टीन हो गया। तो इसको भी काउंट करेंगे तो आएगा थर्टी, चूँकि दो पैर है तो टू से इंटू करेंगे तो हो गया सिक्सटी। अब देखिए सिक्सटी सिक्सटी वन ट्वेंटी, एक सौ बीस में से एक, एक सौ छब्बीस में से एक सौ बीस हमको पता चला, बाकी है छः, वो भी आइए समझ लेते हैं। अब इस छः में देखिए पेल्विक होता है, अब पेल्विक कैसे याद रखेंगे, ये कहाँ की हड्डी है, जरा इसको समझ जाएं। तो देखिए पैर, पैर की हड्डियां जो ये femur है, जहाँ पे आके ज्वाइंट हुई होती है कमर के पास, उसी हड्डी को हम लोग पेल्विक कहते हैं। तो दो पैर है तो दो हड्डियां होगी, दोनों आपस में ऐसे जुड़ी हुई होंगी। क्लियर। तो पेल्विक हो गया दो। हिंदी में इसको श्रोणी मेखला कहेंगे, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद कॉलर बोन होता है, यहाँ कॉलर जैसे है ना, इस कॉलर बोन को हम लोग देखते हैं, उसके बारे में देखते हैं। तो ये कॉलर बोन जो है इसी को beauty bone भी कहा जाता है, आ कैल्विकल कहा जाता है। इस बोन का नाम क्या है, कैल्विकल। कॉलर बोन से याद रखेंगे रिलेट रख के, क से कॉलर से कॉलर और कॉलर से देखिए तो कैल्विकल दोनों लगभग लगभग रिलेट है। तो यहाँ कैल्विकल भी दो हो गए, तो चार हो गया। आ scapulla अंश मेखला, जिसको हम लोग बोलचाल में पाखुर बोलते हैं, यहाँ पे ये जो है ना पीछे वाली बड़ा सा हड्डी, उसको हम लोग पाखुर या अंश मेखला, इंग्लिश में scapulla कहते हैं, जिसकी संख्या दो होती है। तो देखिए हो गया दो चार छः और एक सौ बीस हम लोग पहले देखे थे, टोटल हो गया हमारा एक सौ छब्बीस, कोई दिक्कत नहीं। अब बताइए दो सौ छः में से एक सौ छब्बीस तो हम लोग ऐसे ही याद कर लिए। Humerus, radius, ulna, carpals, metacarpals, phalanges. Humerus एक, radius एक, ulna एक, carpals आठ, मेटाकार्पल्स पाँच, phalanges फोर्टीन। ठीक है, पैर में भी वैसे ही femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals और phalanges, यहाँ भी याद हो जाएगा। तो और ये देखें पेल्विक दो ठो, पैर से याद रखेंगे, पैर से रिलेट रखेंगे, पैर से पैर और पैर से पेल्विक। देखिए तो पेल्विक दो, कैल्विकल कॉलर बोन या इसको beauty bone भी कहते हैं, कैल्विकल दो, scapulla जहाँ जिसको पाखुर बोलते हैं या अंश मेखला है, ये भी दो, तो हो गया टोटल हमारा एक सौ छब्बीस। क्लियर। आइए अब हम लोग देखते हैं दूसरा Axial का। Axial का यानी अक्षीय का देखेंगे जो अस्सी होता है। ठीक है, अब ये अस्सी कैसे होता है, कहाँ कहाँ पे होता है, ये हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये जो back bone है, पीछे वाली हड्डी, जिसको हम लोग मेरुदंड या रीढ़ की हड्डी भी कहते हैं, इसका एक और नाम है vertebral column भी कहा जाता है। ठीक है, तो अगर back bone की बात हो या vertebral column हो, रीढ़ हो या मेरुदंड हो, ये सब एक ही हैं। इसको देखेंगे तो ये बड़े लोगों में यानी एडल्ट में इसकी संख्या होती है छब्बीस, जबकि बात करें बच्चों में तो इसकी संख्या होती है थर्टी थ्री। तो इसको तो हम लोग को साइड से जानना है, इसमें ऐड नहीं होगा, हम लोग इसमें ट्वेंटी सिक्स ही देखेंगे। चलिए अब देखते हैं इसमें chest की बात करते हैं। chest, छाती की बात की जाए तो यहाँ पे होता है रिब्स, जिसको हम लोग rib cage कहेंगे। देख, देखिएगा पिक्चर में क्या होता है कि पीछे से यानी रीढ़ की हड्डी से आती है और इसमें जाके यहाँ पे एक मोटी हड्डी होती है, उसी हड्डी में जुड़ी हुई होती है, ठीक है। तो ये पेयर में होता है, यानी पीछे से आएगा ऐसे जुड़े रहेगा, फिर आएगा ऐसे जुड़ा रहेगा, आएगा ऐसे जुड़ा रहेगा, यानी ट्वेल्व पेयर्स में होते हैं। तो ट्वेल्व पेयर्स का मतलब क्या हो गया, ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर हो गया। उसके बाद जो लास्ट वाली जो हड्डी, उसको फ्लोटिंग रिब्स भी कहते हैं, वो जुड़ा हुआ नहीं होता है, ऐसे निकला हुआ रहता है, दो हड्डियाँ, ठीक है, दो हड्डियाँ दो जोड़ी ऐसे निकली हुई होती है। तो इसलिए यहाँ पे अगर चोट वोट लग जाता है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है, क्योंकि ये खुला है, उसमें मांसपेशियाँ ऐसे दबती हैं, दर्द ज़्यादा होता है, ठीक है। तो चलिए चौबीस ये हो गई। एक जो बीच वाली हड्डी होती है जहाँ पे आके सब जुड़े हुए होते हैं, उस हड्डी को स्टर्नम बोलते हैं, उसकी संख्या एक होती है। तो चौबीस ये एक ए, टोटल chest की बात करें तो कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं हेड की, सिर की। क्वेश्चन आएगा सिर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं, तो ट्वेंटी नाइन। अब ये ट्वेंटी नाइन कैसे होती है इसको देखते हैं। ट्वेंटी नाइन होती है, अब इसमें से कैसे होती है ये देखते हैं। सिर कहें तो यहाँ गर्दन से ऊपर टोटल सिर में आ जाएगा, लेकिन बात करें ओनली skull का, तो skull की अगर बात करेंगे तो हम कहेंगे सिर्फ बाईस हड्डियाँ होती है skull में, ठीक है। लेकिन अगर सिर कह दें तो टोटल ट्वेंटी नाइन होगा। अब ये कहाँ से कम होगा, सात हड्डियाँ कैसे कम हो रही है देखिए। ईयर, कान में तीन में तीन गो हड्डी इस कान में, तीन हड्डी इस कान में, तो हो गया कितना, छः हड्डी। उसी तीन हड्डियों का नाम है मेलियस, इनकस और स्टेप्स। क्या, मेलियस, इनकस और स्टेप्स, जिसको शॉर्ट में हम लोग मिस भी बोलते हैं। यही जो स्टेप्स हड्डी है ये smallest bone of human body इसको बोलते हैं, smallest bone of human body, ठीक है। इसलिए ये सबसे छोटी हड्डी यही स्टेप्स होता है। और सबसे बड़ी हड्डी यहाँ हम लोग देखे ही थे जो femur था, जो खोखला बोन भी है। चलिए तो यहाँ कान में छः हड्डियाँ। चलिए एक hyiod bone होता है यहाँ बकल कैविटी के ठीक नीचे इस साइड में होता है, बकल कैविटी के बेस पर यानी उसके आधार पर ये hyiod bone होता है, वही hyiod bone है एक, ठीक है, जो कि भी शेप में इस शेप में होता है, ठीक है, हल्का भी शेप में होता है ये hyiod bone. तो hyiod bone एक हो गया, तो सेवन हड्डी ये हो गया, इसमें से सात निकाल दिए तो बाईस आ गया। अब इस बाईस में देखिए फोर्टीन, face में फोर्टीन, ये जो चेहरा है, चेहरा, इस चेहरे में चौदह हड्डियाँ होती हैं। अब चौदह हड्डियाँ होती है, और देखिए चौदह हम लोग और कहीं पढ़े थे जी, ये अंगुलियों में देखिए, तो अंगुलियों से अगर फैट बना के इस फैट face पर मारा जाए तो ख़त्म, यानी फैट बनाकर face पर मारेंगे फैट से मारेंगे face पर, ऐसे भी याद रख सकते हैं, याद रखने के लिए कोई भी रिलेट कर लेंगे याद रखेगा। फैट से मारेंगे face पर तो हो गया फैट, यानी फैट किससे बनेगा, ये उंगली से ही ना बनेगा जी। तो यहाँ भी चौदह, face में भी चौदह, ठीक है। तो face में हो गया चौदह हड्डी। क्रेनियल, अब ये क्रेनियल जिसको हम लोग कहेंगे कपाल बोलते हैं, कपाल हिंदी में कपाल बोलते हैं और क्षेत्रीय भाषा में उसको कपार भी बोला जाता है। तो ये क्रेनियल में आठ हड्डियाँ होती हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे face में कितना फोर्टीन, क्रेनियल में कितना, ये सब क्रेनियल है, बाल अगर हटा दिया जाए तो वो कपाल हो गया आठ हड्डियाँ। तो चौदह आठ बाईस, तो सिर्फ हम skull की बात करें जिसमें face आएगा और ये कपाल आएगा, ये कान उन नहीं आएगा, ठीक है, hyiod bone भी नहीं आएगा। तो हो गया कितना बाईस हड्डियाँ skull में। बात करें पूरे सिर की तो हो गया ट्वेंटी नाइन, जिसमें ईयर छः और hyiod bone एक, ठीक है। अब देखिए काउंट कर लेते हैं, इधर देखिए vertebral column में कितना ट्वेंटी सिक्स, chest में कितना ट्वेंटी फाइव, हेड में कितना ट्वेंटी नाइन, काउंट कीजिए आ गया एट्टी। यही ना Axial हम लोग पढ़े थे, पढ़े थे ना। तो एक सौ छब्बीस हम लोग Appendicular पढ़ लिए वन ट्वेंटी सिक्स, और ये Axial एटी पढ़ लिए, कितना हो गया दो सौ छः हड्डी हो गया। सबका नाम हम लोग तो ऐसे ही याद रख लेंगे जी। एक सौ छब्बीस तो हम लोग जस्ट याद किए हैं, अस्सी यहाँ है। backbone में कितना, बच्चे में तैंतीस, बड़े होने पे छब्बीस, ठीक है छब्बीस। chest में कितना, तो chest में ये जो rib cage है, पेयर में आइएगा तो चौबीस, एक स्टर्नम से जुड़ा होता है मिलके पच्चीस हो गया, पच्चीस याद रखेंगे। हेड में उनतीस, ठीक है, उसमें से अगर skull की बात की जाए तो ये सात हड्डियाँ निकल जाती है कान की और hyiod bone की, तो हो गया कितना बाईस। skull face में कितना तो फोर्टीन, क्रेनियल यानी कपाल में कितना तो एट। क्लियर। इस तरह से हम लोग आज Skeleton System के बारे में जाने, शरीर की दो सौ छह हड्डियां हैं, दो सौ छह हड्डियां के बारे में जाने, उसके नाम जाने, और सिर्फ नाम ही नहीं जाने बल्कि उसको याद भी कर लिए, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगा, आप लोग के इसी तरह से लाइक और कमेंट करते रहिए। आप लोग कमेंट पढ़ के थोड़ा सा हम लोग में हम लोग एनर्जेटिक हो जाते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा लगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों को। बहुत बहुत धन्यवाद।